सावन के महिने में आने वाली नाग पंचमी का हिंदु धरम में बहुत खास महत बताया गया है। इन जातकों की कुंडली में काल सर्ब दोस होता है उसके निवारन के लिए नाग पंचमी का दिन उचित और मैतोपून बताया गया है। धार्मिक गरंतों के अनुसार यदि इस भी जातक की कुण्डली में काल सर्ब दोस है और वह हवाई उस दोस्ते मुक्ति पाना चाहता है तो हरिद्वार में पूजा करणने से काल मुक्तिस ये मुक्ति पाने के जो की इसमें प्रतिवर्स नाग पंचिमी के पर्व को स्रावन मास में सभी धुमदाम से मनाते हैं साथ ही भगवान भोले संकर की कृपा स्रावन मास में अधिक होने से नाग पंचिमी पर्व का महत्व बढ़ जाता है अब नाग पंचिमी में हमें क्या करना चाहिए किस चीज से हमें लाव मिलता है क्या चीज करने से हमारे सब कश्ट दूर होते हैं कहने का आई पराई यह है नाग पंचिमी को नाग एवं सर्प की पूजा करने से हमें काल सर्प दोस से मुक्ति मिलती है अगर हम विधी विधान से नाग पंचिमी के दिन काल सर्प की पूजा पूर्ण विधी से करें तो काल सर्प से होने वाला जो दोस है उससे हमें पूर्ण रूप से मुक्ति मिलती है सास्त्रों में भी नाग पंचिमी को काल सर्प से दोस मुक्ति का उपाय बतलाया है इसके तिरिक्त नाग पंचिमी परुको हम सनातन धर्माव लंबी घरों में भी नाग पंचिमी की पूजा करते हैं इसका भी बहुत बड़ा महत्व है बात और खास यह है उस दिन सर्प को द लोग है उनको सर्फ मिल जाता है कई बार सर्फ को दूद्ध पिराने वाले कोई विक्ति यह सबेरे टाइब के आ जाते हैं और वह दूद्ध पिलवाते हैं उससे भी काल सर्फ दोस्ते मुक्ति प्राब्ध होती है और नाक पंचिमी का हमारा जो पर्व है वह सार्थव हो जा है प्राब्ध पाल क अरती है पर दोस्ते हैं, और वह करनेगा तोस्ते हैं, तोस्ती हैं तोस्तों के प्रण एंगर हैं जासना को सुद्ध ऑले के वह स्वादाने को सर्फ चाहता हैं यह सम्नों जाख हैं घ्ड़राएं और दोस्त टोस्ति झाल झाल